हीट स्ट्रोक डॉक में कैसे होता है क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान में रखने चाहिए और क्या चीज नहीं करना चाहिए यह इस वीडियो में आप देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है प्लीज इंट तक जरूर देखिएगा तो चलिए सुरू करते हैं हीट्स्ट्रोग हीटी स्ट्रोग बेसिकली बहुत ही लीथल किर्डिकल केंडिशन है डॉक्स में झी किष्टी कोंगयото है तो इन cra Meौ फॉर्ट्र को न दिखाए तो फिर हाइल चांसे रहता है कि आए-डा कि डाक्स मतलब की dog का body temperature जो है वो बिना infection की जो है बह जाएगा मतलब इसे कहते हैं non-paragenic hyperthermia इसमें infectious agent जैसे की bacteria, virus या फिन कोई hemoprogen infections या फिर कोई autoimmune problem तो इसके कारण से जब भी कोई भी infection से body का temperature बढ़ता है जिसे हम normally आम भासा में fever बोलते हैं तो वो fever non-paragenic है, मतलब non-infectious है और वो external heat stress के कारण बढ़ा है उसे कहते है हम heat stroke तो heat stroke basically क्या है अगर हम temperature की बात करें तो जो अगर body का जो temperature है dog की body temperature अगर वो 40 degree Celsius से उपर निकल गया, okay, तो समझे कि जो body temperature rise हो रहा है, body cope-up नहीं कर पाएगी, तो यह basically heat stress में condition चलिया आती है, heat stress में क्या होता है, dogs के जिदने भी important vital organ है, heart हो गया, gastrointesine system हो गया, brain हो गया, lungs हो गया, यह काफी severely affected होते हैं, इसी कारण से vital organ failure के कारण death होती है dogs की, तो अब basically क्या है कि हमें यह जाना जरूरी है इसके depth में जाने से पहले कि अगर मा लीजिए heat stress हो रहा है, तो heat stress basically जो heat को manage करने का जो thermoregulatory mechanism है dog म वो क्या होता है, किन-किन चीजों से जो है वो अपने dog की body के temperature को maintain करते हैं, अपने आपको heat में adapt करने के लिए heat stress से adapt करने के लिए normally, तो basically क्या heat के dissipation का, heat के transfer का चार process होता है, in fact dog ही नहीं, जितने भी mammals हैं, वो इस process को use करते हैं और body के temperature को maintain करते हैं, so number one हो गया आपका evaporation, evaporation के मतलब के हो गया, जब भी sweating होती है, पसीना जब निकलता है बाढ़ी के बाहर से, तो basically क्या होता है, यह पसीना जब निकलता है, बाढ़ी को cool करता है, तो इसे कहते है, evaporative cooling, यह basically dog में भी पाया जाता है, और basically क्योंकि as compared to human, dog में sweat gland body पे नहीं होती है, उनके पास sweat gland का स इसका मतलब वो body के temperature को maintain करने के लिए evaporating cooling method को use कर रहा है, इसे कहते है हम, एक heat dissipation और body के temperature को cool करने का process, ठीक है, यह basically क्या है, यह तभी ज़्यादा effective होता है, evaporative cooling, evaporation method, जब ambient temperature जो बाहर का surrounding temperature है, वो ज़्यादा नहीं है, say an example, 32-32 degrees Celsius temperature है बाहर का, उसमें काफी effective है, बढ़ ambient temperature 32 से उपर जा रहा है, उसके बाद humidity जो है, आदरता जिसे कहते हैं, यह अगर बढ़ रही है, तो यह प्रिटिक cooling method जो है, वो कारगर नहीं होता है, हम भी देखते हैं कि जब नमी बढ़ जाती है, तो पसीने जो हैं, वो सुकते नहीं, इसी कारण से कुछी ज़्यादा न और तो भी उसके बाद भी body temperature उसका cool नहीं होगा, तो यह धियान बर रखिए, जब भी dog जाला, panting कर रहा है, CVR panting कर रहा है, जाग निकालने लग रहा है, समझ जाए कि जो है body temperature जो है maintain ही हो पा रहा है, आपको ambient temperature ज़्यादा है, आपको तुरंद कुछ ना कुछ करना Second process है, मतलब की body को cool करने का, वो है convection, convection का मतलब क्या होगा, air flow, air जो है वो body पे flow करेगी और इससे body temperature down होगा, convection basically क्या है, कैसे किया जा सकता है, आप पंखा लगा दीजिए, पंखा चला दीजिए, उसकी हवा से जो है, ठंडी हवा से body temperature down हो जाए, या इसी चला दीजिए, या body temperature बढ़ जाता है, because of rising ambient temperature, तो सबसे best and effective method is convection, third जो है, वो है आपका जो है, conduction, conduction क्या मतलब होगा, heat जो है वो एक object से दूसरे object में ट्रांसफर होगी, higher heat जो है, जो है वो lower heat की तरफ जाएगी, तो इसे conduction कहते है, कैसे होगा, डॉग आपने देखा होगा, अकसर कि वो घर में रह रह रहा है, तो mostly वो ऐसे जहां पर ज्यादा बैठता है, जहां पर ज्यादा ठंडा हो, जैसे कि kitchen के पास, या ट्यालेट के पास, तो basically क्या होता है, कि वहाँ पर ठंडा ज्यादा होता है, मौश्चर के कारण, तो इसलिए जाके वहीं पर आपको वो पूरा पेट फैला मेंटेन रहता है, तो इससे भी डॉक अपने बॉडी टेंपरेचर को मेंटेन करता है, तो कभी भी आपको ऐसा दिख रहा है, तो समझ जाए कि उसको गर्मी लग रही है, इसलिए ऐसे जगहां पर जाके बैठ रहा है, जहां ठंडा रहे, कंडेक्शन मैठोड को यूज कर है, तो यह चार बैठोड इससे कारण से डॉडग अपने बॉडी के तेंपरेचर को मेंटेन करता है, अब हम आपको बताएंगे इसके इंपोर्टेंट क्लिनिकल वाइटल साइंस क्या होते हैं, हीट स्ट्रस के, जब भी आपका डॉग हीट स्ट्रस में रहेगा, तो बेसि जब आपको लगता है, और उसको बहुत जब जब निकालने लग रहा है, परिशान है, बेचाएन है, इधा हो तो पोजीशन बेचेंज कर रहा है, तो आप समझगे कि इनिशल साइंस हो सकता है, हीट स्ट्रस का, हायर और क्रिटिकल हीट स्ट्रस के साइन जो होते हैं, उसम डारिया बहुत ही आदा खोन वाला होगा, यूरीन भी ब्लडी डारिया होने लगते हैं, पिचर भी आप दे सकते हैं, तो इस तरह से ब्लडी डारिया करेगा, और यह बेसिकली प्रावलम जो हीट स्ट्रस में लास स्टेज पर आती जब बोडी का टेंपरिचर एक्स्ट्र आप पी पग में दे सकते हैं, पग में जो है नेजल ट्रैक काफी छोटा होता है, तो इसलिए पग डॉक को जो है रेस्प्राइटिर प्रावलम एज हीट स्ट्रस काफी जादा है, इसलिए उनको बहुत ध्यान से रखना जरूरी है, इसके साथ और जो क्लिनिकल साइंस आत कोगलोपैथी होने लगती है, इंट्रावस्क्लो कोगलेशन का एक पार्ट होता ही, इसलिए कान में भी इस तरह के लीसंस आते हैं, आप फ्योटो में देख सकते हैं, तो इस तरह के जो हैं चीज़े जो है वो क्लिंगल साइंस सिम्टम से देखती है, तो अगर आप कोई य इसलिक में ज्यादा होता है, जिनको हाड की प्रॉलम होती है, उनको ज्यादा चांसे हैं, जिनको लंग्स की प्रॉलम होती है, उनको ज्यादा चांसे हैं, तो यह बेसिकली प्रीडिस्पोजिंग फैक्टर है, जिनमें डॉक्स में ज्यादा पाया जाता है, अब हम बेसिक जो आप actually करते हों जो कि नहीं करना चाहिए जो recommended नहीं है वो बताएंगे number one क्या है लोग करते क्या है कि आप उनको लगए कि डॉग हमारा बहुत ही heat stress में है body temperature बढ़ गया है तो उसको क्या करेंगे बरफ लेंगे ice को लेके उसके सर पे लगा देंगे उसके abdomen पर रख देंगे that is wrong very very wrong कभी नहीं करना है इससे क्या होगा कि peripheral vessel construction हो जाएगा because of ice उससे क्या होगा जो systemic cooling है वो नहीं हो पाती है और वो backfire करेगा तो वो और भी ज्यादा condition को बढ़ा देगा तो कभी भी आपको अपने dog को जो है ice cubes के नहीं रखना है ice cubes के चहरे पे face पे नहीं रखना है head पे नहीं रखना है ice cube को यूज ही नहीं करना तो please remember this second चीज क्या करते है कि उसको थंडा पानी प्ला देते हैं या फिर उसको जो है थंडी थंडे पानी को जो है उसके इनस में डाल देते हैं इसे कहते हैं cold water enema तो मतब cold water drinking cold water enema यह दोनों ही कंट्रा इंडिकेटर है क्योंकि जब भी डॉग heat stress में रहेगा तो उसका gastrointestine system severely effect हो जाता है और उसकारण से क्या होता है अगर हम थंडी चीजें उसको suddenly उसको उसके gastrointestine system में stomach में और intestine में पहुँच गया तो उससे थंडा पानी फिरिज से निकालिए उसमे नॉर्मल वाटर मिक्स कीजिए temperature को जो हो 10 to 15 degree Celsius तक maintain कर लीजिए कहा 15 to 20 degree minimum उसका temperature हो गया है तब हम क्या करेंगे कि कपड़ा लेंगे उस कपड़े को भिगो लेंगे उसके बाद उसके मत्य पर उसके अब डोबेंस पर रखेंगे पांच-पांच मिनेट तक इसको रखना है और पांच-पांच मिनेट पे इसके रिकॉर्ड करना है रेक्टल बोडी temperature that is important क्यों क्यों क्योंकि रेक्टल बोडी temperature को हमको देखना है कि जब वो 39.5 तक आगया तब हमें यह जो प्रोसेस है यह बंद कर देना है क्यों इसको और अंदर नहीं करना देखना है तक आपको यह प्रोसेस करना है उसके बाद कपड़ा रखना अब्डॉमन पे और हैड़ पे बंद कर देना है तब वो थोड़ा मेंटेन हो जाएगा तो आपको फिर अमेडिटली आपको वेट को सीख करना है वेट ऐसे वेट हम क्या करते हैं तो पहले हम उसको कर सकते हैं जो मैंने आपको बताया तो बिसिकली इस चीजह इसको आपको फॉलो करना कर आप इतना फॉलो कर लिए तो यह पाया गया है जो को हम बचा सकते हैं घुट ही जेशने ढई अगर कभी भी ऐसी कंडिशन आती है तो काइंडी प्लीज ये फॉलो कीजिए और जो चीज मैंने बता है नहीं करने के लिए उसको प्लीज मत कीजिए आपको ये वीडियो जो पसंद आएगा तो प्लीज फॉलो कीजिए ध्यान रखिए टेक कियर कि ढूलोड कर लिजिए प्लेशटर के बाद फिर आपको क्ऌल मीफ़एप सर्च किजिए इंस्टाल करने के बाद पीर आपको कॉल्मिफ़एप सेSharnBeauty को ईवलइड को चेकिजिए उसके पाद का मीफ़एड को रिचार्ज कीजिए मैणीष Baumism कीजिए मनीष Callimi4 Пом !